मूवी की शुरुआत में हम एक छोटे से चलते हुए राज्य को देखते हैं, जिसका राजा एक छोटा सा बच्चा था, लेकिन उसका सेनापति काफी ज्यादा खतरनाक और क्रूर होता है। उसके पास इंसानों की तरह बोलने वाला एक पंछी भी था। इसके बाद हमें लामियांग नाम के एक छोटे बच्चे को दिखाया जाता है, जो कि पेंटिंग करने में काफी ज्यादा एक्सपर्ट था। मियांग अपनी बकरियों को जंगल में चराने के लिए लाया होता है, जहां वो देखता है कि उस क्रूर सेनापति के दो सिपाहियों ने एक हिरण को तीर से मार दिया है। हिरण जख्मी हालत में वहां से भाग जाता है और सिपाही उसका पीछा करने लगते हैं। तब मियांग को उस पर दया आ जाती है और वो अपने पेंट से जंगल में मौजूद सभी पेड़ों पर हिरण का पेंट बना देता है, जिसकी वजह से वो सिपाही कंफ्यूज हो जाते हैं और इस तरह मियांग ने उस हिरण को बचा लिया था। अब मूवी में हमें एक जादुई गाड़ी को दिखाया जाता है, जिस पर एक ओल्ड मॉन्क की मैजिकल पेंटिंग बनी हुई थी। वो गाड़ी चलते चलते मियांग के गांव तक पहुंच जाती है, जहां सभी उसे देखकर काफी ज्यादा हैरान थे। गलती से वो गाड़ी जाकर सीधा मियांग से टकराती है, लेकिन वो उसे इग्नोर करके आगे बढ़ जाता है, क्योंकि उसे अपनी दोस्त लैला के पपेट शो के लिए एक राक्षस बनाना था। लेकिन दरअसल ऐसा करना वो भूल जाता है, इसलिए सजा के तौर पर लैला मियांग को ही ड्रम में बंद कर देती है। इधर गांव का मुखिया फेस्टिवल के लिए सभी को आतिशबाजी करने का आदेश देता है और सभी लोग वैसा ही करते हैं। अब उनके द्वारा छोड़े गए पटाखे सेनापति के आदमी देख लेते हैं। वो तुरंत ही ये बात जाकर सेनापति को बताते हैं और उनकी ही बात सुनकर सेनापति गांव पर हमला करवा देता है। सभी उनके सामने झुक जाते हैं। तब सेनापति और राजा आकर गांव वालों को कहता है कि यहाँ के जमीन के नीचे सोने की खदानें हैं, इसलिए वो लोग यहाँ से गांव खाली कर दें, क्योंकि सोने पर सिर्फ राज्य का अधिकार है। ये बात सुनकर मियांग को काफी ज्यादा गुस्सा आ जाता है और वो कहता है कि राज्य छोड़कर हम कहाँ जाएंगे। उसकी ये बात सुनकर सेनापति उसका पेन ब्रश छीन लेता है और कहता है कि चुपचाप तुम लोग यहाँ से चले जाओ, नहीं तो मैंने जैसे तुम्हारा पेन ब्रश छीना है मैं तुम्हारे घर को भी लूट सकता हूँ। अभी वो सभी से बात कर ही रहा था कि तभी उस मैजिकल गाड़ी से बुढ़ा आदमी की इंक पेंटिंग निकलती है और वो सीधा सेनापति का मुंह काला करके सभी लोगों को परेशान करने लगती है, जिससे तंग आकर सेनापति और बाकी सभी लोग वहां से चले जाते हैं। लेकिन मियांग वहीं खड़ा था। तभी पेंटिंग में से वो मॉन्क निकल कर आते हैं और मियांग को जादुई पेंसिल देते हुए कहते हैं कि तुम्हारा गांव आफत में आने वाला है, इसलिए तुम्हें इस पेंसिल से लोगों की रक्षा करनी पड़ेगी और तुम इसका हमेशा ही सही से इस्तेमाल करना, क्योंकि जो भी तुम इस पेंसिल से बनाओगे वो चीज जिंदा हो जाएगी और हमेशा याद रखना कि ये पेंसिल तुम्हारी आत्मा से जुड़ी हुई है। इतना बोलकर वो दोबारा अपनी गाड़ी लेकर वहाँ से चले जाते हैं। इधर बेचारे मियांग को अभी भी कुछ भी नहीं समझ आ रहा था कि अभी अभी उसके साथ क्या हुआ है, इसलिए वो हवा में ही पेंसिल को चलाने लगता है, जिससे हवा में ही अलग अलग तरह के शेप बन जाते हैं। लेकिन वो सभी शेप्स उल्टा मियांग को ही डरा रहे होते हैं, इसलिए डर से मियांग ब्रश से एक पेंटिंग को टच कर देता है, जिससे एक चूहा बाहर निकलकर मियांग पर हमला करने की कोशिश करने लगता है। उससे डरकर मियांग तुरंत ही हवा में एक बिल्ली की पेंटिंग करता है, जो कि बाहर निकलकर उस चूहे को हरा देती है।
जिसे देखकर मियांग काफी ज्यादा खुश हो गया था। दूसरी तरफ हमें सेनापति को दिखाया जाता है, जिसे लग रहा था कि जो ब्रश वो मियांग से छीन के लाया है वो मैजिकल है, इसलिए वो उसे बाकी सभी लोगों को गायब करने की कोशिश करता है, लेकिन असल में ऐसा कुछ भी नहीं होता। तब वो गुस्से से आग बबूला हो जाता है। अब अगली सुबह मियांग देखता है कि सेनापति के सिपाही गांव के सभी पालतू जानवरों को लेकर जा रहे हैं। मियांग को ये देखकर इतना गुस्सा आता है कि वो सेनापति के बर्ड के ऊपर पत्थर फेंक कर ही भाग जाता है। भागते भागते वो अपने दोस्त बबलू से मिलने जाता है, जो कि अपने प्यारे बैल के जाने से काफी ज्यादा दुखी था, लेकिन तभी वो बोलने वाली बिल्ली और चूहे को देखकर डर जाता है। जिसके बाद मियांग अपने दोस्तों को अपनी मैजिकल पेंसिल के बारे में सभी बातें बता देता है, लेकिन उन्हें उसकी बात पर यकीन नहीं था। तब मियांग उनके सामने ही एक बैल को हवा में पेंट करता है और वो बैल तुरंत ही जिंदा हो जाता है। ये देखकर उसके दोस्त भी काफी ज्यादा हैरान थे। तब बबलू बैल को काम करने के लिए कहता है, लेकिन वो बैल इतना ज्यादा घमंडी था कि वो तुरंत ही मना कर देता है। तब मियांग उसे मजा चखाने के लिए एक सुंदर गाय में बदल देता है, जिससे दुखी होकर वो बैल उससे माफी मांगते हुए कहता है कि मैं सारा काम कर दूंगा, बस वो वापस से उसे बैल बना दे। तब मियांग उसे वापस से बैल बना देता है। तभी वो देखता है कि दो सिपाही उनकी ही तरफ आ रहे हैं ताकि वो उस बैल को ले जाएं। तब बिल्ली मियांग को बताती है कि अगर वो पेंसिल के उल्टे छोर से बैल को टच करेगा तब वो गायब हो जाएगी। वो तुरंत ही वैसा करके बैल को गायब कर देता है, जिसके बाद वो दोनों ही सिपाही वहाँ से चले जाते हैं। मियांग भी अपने गांव में वापस आ गया था, जहां वो देखता है कि गांव के लोग पशुओं के जाने से काफी ज्यादा दुखी हैं, इसलिए वो वहां सभी की मदद करता है, जिससे गांव के सभी लोग तुरंत ही खुश हो जाते हैं। उन्हें खुश देखकर सेनापति को काफी ज्यादा जलन होती है और वो गांव का पानी ही बंद करवा देता है। पानी के एक एक बूंद के लिए भी गांव वाले तरस रहे थे। तब मियांग एक बड़ी सी केतली ड्रॉ करता है और जंगल की नदी से उसमें पानी भरकर गांव वालों में बांट देता है। यही लैला उससे खुश होकर गिफ्ट में कागज का एक घोड़ा देती है। उसी वक्त वहाँ सेनापति के खूंखार जानवर आकर मियांग और उसके दोस्तों पर हमला करने लगते हैं, लेकिन किसी तरह वो सभी खुद को बचाते हुए केतली में ही छुपा लेते हैं और उनको पकड़ने के चक्कर में वो सैनिक उल्टा उसी में गिर जाते हैं और वो केतली उनको छोटा कर देती है। अब वो छोटे सिपाही जब सेनापति के पास वापस जाते हैं, उन्हें देखकर सेनापति को समझ नहीं आता कि आखिरकार उनके साथ ये कैसे हुआ, इसलिए वो अपने पंछी को इन सब का पता लगाने के लिए भेज देता है। यहाँ गांव के घर में बहुत से चूहे घुसे हुए थे। तब मियांग अपनी बिल्ली को उन्हें भगाने के लिए बोलता है, मगर तब वो उसे कहती है कि उसे चूहों से खुद ही बहुत ज्यादा डर लगता है, इसलिए वो अंदर नहीं जाएगी। तब मियांग अपने चूहे को अंदर भेजता है। अंदर जाकर मियांग का चूहा उन काले चूहों के सरदारों को बुरी तरह हरा देता है, जिसके बाद सभी चूहे वहाँ से चले जाते हैं। ये सबको सेनापति का पंछी देख रहा होता है और वो सीधा जाकर उसे मियांग की मैजिकल पेंसिल के बारे में बता देता है। ये सुनकर सेनापति काफी ज्यादा खुश हो गया था, क्योंकि उसे लग रहा था कि अब वो पेंसिल छीन लेगा, जिसके बाद उसके पास सब कुछ हो जाएगा। यहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि गांव वालों की डिमांड धीरे धीरे बढ़ती जा रही थी, जिससे मियांग काफी ज्यादा परेशान हो जाता है।
मगर तभी वहाँ पर गांव का लालची मुखिया आकर उससे कहता है कि अगर उनके लिए वो एक सोने का पेड़ बना देगा तो उस सोने के सिक्के से पूरे गांव का डेवलपमेंट हो सकता है और उसके बाद उसे कोई भी तंग नहीं करेगा। मियांग को भी आइडिया काफी ज्यादा पसंद आता है, इसलिए वो उनके लिए एक सोने का पेड़ हवा में ड्रॉ कर देता है, क्योंकि उसे लग रहा था कि इसके बाद सब सही हो जाएगा। लेकिन जैसे ही वो पेड़ बनाता है, सभी गाँव वाले उसके ऊपर चढ़कर झपट्टा मार देते हैं, क्योंकि वो लोग बहुत ही ज्यादा लालची थे। मियांग ये देखकर काफी ज्यादा दुखी हो गया था, मगर तभी वहाँ पर सेनापति का पंछी आकर उन्हें बताता है कि राजकुमार ने अपने जन्म दिवस के समारोह पर सभी गांव वालों को बुलाया है। अब महल में मियांग भी अपने साथियों के साथ आकर आतिशबाजी करता है, जिसे देखकर राजा बहुत ज्यादा खुश हो रहा था। लेकिन सेनापति के तो कुछ और ही इरादे थे। वो मियांग पर हमला करके उससे उसकी पेंसिल छीन लेता है। ये देख राजा उसे रोकते हुए कहता है कि आप मेरे दोस्त को चोट ना पहुंचाएं। सेनापति तुरंत ही उसे कुत्ते में बदल देता है। इसके बाद वो मियांग को भी इंक के गोले में कैद कर देता है। मियांग के दोस्त उसे बचाने के लिए इंक के गोले का पीछा करने लगते हैं और उसे पकड़कर एक पन्ने पर रख देते हैं। तभी वो बिल्ली सभी को बताती है कि ये इंक सूखने से पहले हमें मियांग को बाहर निकालना होगा, नहीं तो वो हमेशा के लिए ही अंदर फंस जाएगा। इधर दूसरी तरफ सेनापति मैजिकल पेंसिल से सोने की चीजें बनाने की कोशिश करता है, लेकिन अब क्योंकि उसका दिल साफ नहीं था इसलिए सभी चीजें काली बनती हैं। सेनापति अब आखिरी में कोशिश करते हुए एक ड्रैगन बनाता है। तब उसका पंछी उसे कहता है कि अगर आप उसकी आंख बना दें तो वो ड्रैगन जिंदा हो जाएगा। सेनापति उसकी बात मानते हुए तुरंत ही ड्रैगन की आंखें बना देता है, जिससे वो ड्रैगन तो जिंदा हो गया था, लेकिन वो उल्टा सेनापति पर ही हमला कर देता है। भागम भाग में सेनापति से वो मैजिकल पेंसिल एक कड़ाही में जाकर गिर जाती है। मियांग के सभी दोस्त उसे निकालने की काफी ज्यादा कोशिश करते हैं। दूसरी तरफ सेनापति ने भी किसी तरह ड्रैगन को मार दिया था। इधर इंक के अंदर मियांग उसी बूढ़े आदमी को देखता है जिसने उसे मैजिकल पेंसिल दी थी। मियांग उनसे माफी मांगते हुए कहता है कि मैंने आपका कहा नहीं माना और मैंने आपको डिसअपॉइंट किया, लेकिन अब मैं घर कैसे जाऊंगा? वो मैजिकल पेंसिल तो बुरे सेनापति ने ले ली है। जिस पर बूढ़ा आदमी उसे समझाते हुए कहता है कि तुम्हें याद है ना, वो पेंसिल तुम्हारी आत्मा के साथ जुड़ी हुई है, इसलिए तुम हार मत मानो। यहीं बाहर बिल्ली लैला से बोलती है कि क्योंकि मैं रियल नहीं हूँ इसलिए मैं मियांग की कोई मदद नहीं कर सकती, मगर तुम इंक के अंदर जाकर मियांग को बाहर लाने की कोशिश कर सकती हो। जिस पर लैला इंक के अंदर हाथ डाल देती है और उसके थोड़ी ही देर बाद मियांग को वो उस पेंटिंग से बाहर निकाल लेती है। ये देखकर उसके सभी दोस्त काफी ज्यादा खुश हो गए थे। फिर वो सभी मिलकर महल से भागने की कोशिश करने लगते हैं, लेकिन तब तक सेनापति भी पूरे गांव पर गोले बरसाने लगा था, इसलिए मियांग उल्टा बम से उन्हीं का शिप तोड़कर बाहर निकल जाता है। लेकिन उसी वक्त वहाँ पर सेनापति का पंछी अपनी पूरी टीम के साथ उन पर हमला करते हुए अपने अंदर समा लेता है, मगर तभी वो सोने का पेड़ उन लोगों पर हमला कर देता है और सभी की मदद करता है। इसके बाद मियांग और उसके दोस्त गांव वापस आ जाते हैं और गांव वाले उन सभी को देखकर काफी ज्यादा खुश थे। लेकिन तभी सेनापति गांव के एक बच्चे को कैदी बनाकर अपने साथ ले आता है और जब गांव वाले उसका विरोध करते हैं तब वो उन पर अपने सैनिकों से कर हमला करवा देता है। गांव वाले भी उन सैनिकों को जमकर टक्कर देते हैं, लेकिन इसी बीच सेनापति मियांग को हरा देता है और कहता है कि अगर तुम मेरे लिए सोने का पहाड़ बना दोगे तब मैं तुम्हें और तुम्हारे गांव वालों को चैन से जीने दूंगा। ये सुनकर मियांग उसकी बात मान जाता है और उसके लिए हवा में एक सोने का पहाड़ बना देता है। सेनापति उससे पूछता है कि वो लोग वहाँ पर कैसे जाएंगे। तब मियांग उनके लिए एक उड़ने वाला जहाज भी वहीं ड्रॉ कर देता है, लेकिन सेनापति को उस पर भरोसा नहीं था, इसलिए वो मियांग और लैला को अपने साथ ही लेकर चला जाता है। इधर छुपकर लालची मुखिया और उसके दोनों बेटे भी नाव में चढ़कर पहाड़ पर पहुंच जाते हैं। ऊपर पहुंचते ही सेनापति अपने असली रंग दिखा देता है और वो मियांग को धक्का देकर उससे पेंसिल भी छीन लेता है। इसके बाद वो और उसके साथी पहाड़ को तोड़ने लगते हैं। इधर मियांग की कैट ने भी उसे किसी तरह नीचे गिरने से बचा लिया था और वो ऊपर आकर सेनापति को ललकारता है, जिसके बाद उन दोनों में भयंकर फाइट होना शुरू हो जाती है। लड़ते लड़ते अनजाने में ही वो लोग पहाड़ की चोटी पर आ गए थे, जिससे धीरे धीरे सेनापति सोने में ही तब्दील होने लगता है। सेनापति जैसे ही मियांग पर गोली चलाता है वो भी सोने में बदल जाती है, जिसके बाद मियांग और लैला एक उड़ने वाले घोड़े की मदद से अपने गांव में नीचे आ जाते हैं, जहां मैजिक से फिर से वो राजकुमार को इंसान बना देता है। मगर तभी वहां पर गांव का मुखिया रोते हुए आता है, क्योंकि उसके दोनों बच्चे भी सोने में बदल चुके थे। मियांग उसकी हालत देखकर पेंसिल की मदद से उसके बेटे को ठीक कर देता है और सभी लोग खुशी खुशी अपने गांव को बनाने में लग जाते हैं।